आईपील की तैयारियों के लिए चैननाई सोपर किंग्स के टीम गुजराद के सूरत पहुंचे कप्तान धोनी नए लुक में नजर आई धोनी के नए लुक ने मचाई संसनी फैंस ने सीएसके टीम का किया स्वागर सूरत के लाल भाई कॉंट्रेक्टर स्टेडियम में धोनी ने जम कर नेट सेशन में बहाया पसीना 26 मार्च को सीएसके का सामना केके आर के खिलाफ आईसील में वापसी के लिए सीएसके के तेज गेंदबाज दीपक चाहर कर रहे हैं जोरदार तैयारी सोचल मीडिया पर दीपक का जिम में प्रैक्टिस करते वीडियो वारत दीपक रिहेब से गुजर रहे हैं उने वेस्ट इंडीज के खिलाफ कोलकाता में खेले गए तीसरे टी-ट्वेंटी में एंजिरी हो गई थी जिसके बाद वो श्रिलंका के खिलाफ घरेलू टी-ट्वेंटी सीरीज से बाहर हो गए थे दीपक आईपील के शुरुवाती मैचों से दूर रह सकते हैं बावन साल के उम्र में शेन वान का थाईलेंड में देहान्त हो गया था वान के एक दोस्त ने खुलासा किया कि मौत के कुछ घंटे पहले वो राजस्थान रॉयल्स और आईपील की कहानिया सुना रहे थे शेन वान ने अपनी कप्तानी में राजस्थान रॉयल्स को आईपील सीजन वन का चैंपियन बनाया था आईपील 15 के शुरू होने से पहले आई अच्छी ख़बर न्यूजिलैंड के सभी खिलाड़ी न्यूजिलैंड के सभी खिलाड़ी आईपील के पहले मैट से ही रहेंगे माजुद न्यूजिलेंड इंटरनाशनल टीम के हेड कोच गैरी स्टीड ने एक प्रेस कॉन्फरेंस में कहा कि नीधर लेंड्स के खिलाफ होने वाली T20 और वन डे सीरीज में कोई भी बड़ा खिलाडी नहीं खेलेगा लियाम लिविंग स्टोन आईपील के लिए पूरी तरह तयार भारत आने के पहले दे दिया बड़ा बयार लिविंग स्टोन ने एक ट्वीट करके कहा कि उनका बैक पैक हो गया है और वो एक हफ़ते लंका शायर के साथ प्री सीजन कैप में हिस्सा लेंगे इसके बाद पंज पंजाब किंग्स के लिए आईपील खेलेंगे लेविंग स्टोन पंजाब किंग्स टीम का हिस्सा है पंजाब किंग्स ने 11 क्रोर 50 लाग के रकम में उन्हें खरीदा है देखो वहाँ पकड़ो काच जीतो मैच यह तो हर कोई जानता है लेकिन क्रिकेट की हर खबर हम आपको बताते हैं इंडिया टीवी क्रिकेट यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाएं और जोड़े रहें इंडिया टीवी क्रिकेट यूट्यूब चाल कसा,